नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Master Vaibhav Hire में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Class 11th की Class 11th साइंस की unit test 1 Subject Chemistry की Question Paper। दोस्तों ये Question Paper हमें प्रोवाइड करवाई गई है सक्सेस की टेस्ट सीरीज ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ्स को परचेस करना चाहो तो मतलब इनमें बहुत सारी कैटेगरीज है जिसमें कि आपको unit test first and second की सभी सब्जेक्ट की पीसीबी, पीसीएमबी सभी सब्जेक्ट के आपको वहाँ पर PDF फॉर्मेट में unit test की Question Paper Model Answer की के साथ साथ ही साथ दोस्तों आपको जो भी आपकी first semester and annual exam रहेगी उसकी भी क्वेश्चन पेपर्स आपको वहाँ पर प्रिंटेबल फॉर्मेट में मिलेगी एंड हर एक चैप्टर की आपको की टेस्ट मतलब टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी, ठीक है। मतलब बहुत कुछ मिल रहा है एंड इसकी प्राइस आपको अप्रॉक्सीमेटली आपको मतलब 2000 रुपीज़ में पड़ेगी। अगर आप परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, तो आप 2000 रुपये में इसे परचेस कर सकते हो, ठीक है। ओनली 2000 रुपीज़ में आपको क्या क्या मिल रहा है, सभी चैप्टर्स की टेस्ट सीरीज, साथ ही साथ unit test 1 and unit test first and unit test second की Question Paper Model Answer की के साथ साथ ही साथ मतलब जो फर्स्ट सेमेस्टर रहेगी, सेकंड टर्म रहेगी, फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म जिसे आप annual exam, first semester and annual exam भी बोल सकते हो, उनकी भी Question Paper Model Answer की के साथ आपको मिलेगी। अगर परचेस करना चाहो तो मेरा नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है एंड साथ ही साथ उनकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड करवा दूंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फिर एक बार मैं रीड कर लेता हूँ स्टैंडर्ड 11th साइंस, जहाँ पर आपको unit test 1 Subject Chemistry chapter 1 to 4, मतलब इस Question Paper में दोस्तों एक से लेकर जो 4 चैप्टर है उसको मतलब उसके ऊपर स्ट्रक्चर किया गया है, इस Question Paper को बनाया गया है, निकाला गया है। तो जो पहले 4 चैप्टर है उसका आपका स्टडी हो गया होगा तो भी अच्छा, और नहीं हुआ होता तो भी Question Paper को सॉल्व करके देखो, 100% आपको जो भी unit test रहेगी आप उसे फोड़ दोगे एंड गारंटीड आपको ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर मार्क्स मिलेंगे। चलो Question Paper को, अ, क्वेश्चन नंबर 1 को रीड करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 में बोला गया है select and write the most appropriate answer from given alternative. जैसे कि एमसीक्यू टाइप वाला क्वेश्चन है, सबको पता है कॉमन सेंस आजकल के सभी में है। आप 11th तक आया मतलब ये कॉमन सेंस तो है ही कि पहला वाला क्वेश्चन एमसीक्यू टाइप का है। तो एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन में पहला वाला क्वेश्चन है यहाँ पर फर्स्ट है, dot dot can be further divided into, into homogeneous and heterogeneous group. तो यहाँ पर चार ऑप्शन ए में है सब्सटेंसेस, बी में है मेटलॉइड, सी में है मैटर एंड डी में है मिक्सचर्स। तो जो भी करेक्ट ऑप्शन है उसे चूज करो। उसके बाद सेकंड में जाते हैं जहाँ पर a pure liquid can be separated from a solution through. तो यहाँ पर भी चार ऑप्शन है, एक में है सेपरेशन, सेपरेटिंग फनल, उसके बाद फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, उसके बाद सेंट्री, अ, सेंट्रीफ्यूगिंग, उसके बाद डी में है सिंपल डिस्टिलेशन। इस तरीके से जो भी करेक्ट ऑप्शन आपको पता है दोस्तों उसे क्लिक करते चलो, उसे लिखते चलो, नोट करते चलो। जैसे कि मैं इसकी Model Answer की नेक्स्ट वाली वीडियो में लेके आने वाला हूँ, जो भी हमारे पास आंसर की अवेलेबल है इसकी, जो हमें उन्होंने ही प्रोवाइड की है, इसके रियल आंसर, जो भी इसके आंसर है वो आंसर, यानी कि इसके आंसर की हम लेके ही आने वाले हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं इस, इस वीडियो को देखने के बाद आप जितना लिख सकते हो उतना लिखो, नेक्स्ट वीडियो में आंसर की लेके आऊँगा। एंड अगर आप इस वीडियो को 2 या 3 या 4 दिन बाद या तो हफ्ते बाद, महीने बाद देख रहे हो तो डिस्क्रिप्शन के डिस्क्रिप्शन को ओपन करो, वहाँ पर लिंक मिल जाएगी इसकी Model Answer की की एंड उसे इस वीडियो को भी आप अभी से देख सकते हो, ठीक है। तो देखते हैं हम थर्ड वाला क्वेश्चन जो कि है with increase in temperature which this change, मतलब जब टेम्परेचर में इंक्रीज होता है तो कौन सा चेंज मिलता है आपको। सबसे वाला ए में बोला गया है मोलिटी, उस, molality, ठीक है। उसके बाद बी में fraction of solute present in water, C में weight fraction of solute and D में है मोल फ्रैक्शन। तो कौन सा होता है, अगर आपको पता है तो ही लिखो, नहीं पता है तो मॉडल आंसर की आपको मिल ही जाएगी। अगर दो दिन बाद भी देख रहे हो, एक दिन बाद भी देख रहे हो तो भी मिल जाएगी। फोर्थ वाला क्वेश्चन है, the total number of nodes in three three S and four P respectively are. तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए। फर्स्ट में ए में है one and first and second, मतलब वन एंड टू, बी में टू एंड थ्री, सी में वन एंड फोर एंड डी में है टू एंड जीरो। उसके बाद फिफ्थ वाला क्वेश्चन है, thermometer with Celsius scale are calibrated from. तो इसमें भी आपको चार ऑप्शन है। देखो चार ऑप्शन में से आपको जो भी करेक्ट लगता है, मतलब जो भी करेक्ट है वही चूज करो। करेक्ट तो आपको सभी लगेंगे, तो आप सभी तो नहीं लिख सकते ना, जो भी आपको करेक्ट जेन्युइन इसका आंसर है उसी को क्लिक करना है। उसके बाद सिक्स्थ वाला क्वेश्चन है, सिक्स है which of the following separation techniques is not used in the process of manufacturing of citric acid. तो यहाँ पर दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें भी ए वाला है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, उसके बाद आयन एक्सचेंज, उसके बाद स्टेरिलाइजेशन, उसके बाद है डिस्टिलेशन, इस तरीके से। सेवन्थ वाले क्वेश्चन को रीड करता हुए एमसीक्यू टाइप का लास्ट वाला क्वेश्चन रहेगा आपके लिए एंड इस, इसके इसके ऊपर मतलब आपको आ, मेरे हिसाब से तो सात मार्क्स दिए गए थे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, the branch of chemistry which deals with the study of separation, identification and quantitative determination of the composition of different substances it's called as. तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, में फिजिकल केमिस्ट्री, उसके बाद बी में है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, सी में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एंड डी में एनालिटिकल एनालिटिकल केमिस्ट्री। ये सभी ब्रांचेस आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी केमिस्ट्री में क्या क्या लर्न होता है। तो आपको इसका आंसर बहुत ही ईजी है, सबको आता है, तो आप भी लिखते चलो, ठीक है। सेकंड वाले क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊंगा, हम सेकंड वाले क्वेश्चन को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आपने अब तक हमारी इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट नहीं किया है तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी आपसे, प्लीज़ हम आप सभी के लिए जो पेड PDF है वो फ्री में यूट्यूब अपलोड कर रहे, यूट्यूब पर अपलोड करके आपको हेल्प कर रहे हैं आपकी unit test में। साथ साथ हम आपकी एनुअल एग्जाम रहेगी उसकी भी लेके आएंगे। सभी सब्जेक्ट की मैंने unit test की Question Paper अपलोड करने वाला हूँ, या तो कर दी होगी, आप हमारे चैनल पर चेक करो, ठीक है। इसी के लिए इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कोई डाउट आता है कमेंट सेक्शन में सेट करो एंड आप मुझे मैसेज भी कर सकते हो। टेलीग्राम को ज्वाइन करो, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी शायद से आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, इंस्टाग्राम की भी लिंक इस डिस्क्रिप्शन में, हमारी सभी कॉन्टैक्ट इन्फो आपको दिखाई दे रहे। सो प्लीज़ हमारे साथ बने रहो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो एंड अदर ऑल आपको मैंने बोल दिया है। चलिए क्वेश्चन टू, जहाँ पर answer the following very short questions, यानी कि वी एस ए, मतलब यहाँ पर वी एस ए क्वेश्चन है, very short questions, very short V S A, sorry very short answers, यानी कि इसके वेरी शॉर्ट आंसर्स लिखने होते हैं वी एस ए। तो देखिए फर्स्ट वाला क्वेश्चन है what is the physical significance of. देखो ये जो सिंबल है इसको मुझे मैंने तक तो रीड नहीं किया, लेकिन अगर आपने रीड किया तो मुझे बताओ ये सिंबल कैसा है, किसका है एंड इसका सिग्निफिकेंस आपको बताना है, ठीक है। तो आप बताओ, कोई बात नहीं, अगर आपको आता है तो बताओ। उसके बाद सेकंड में है give one example of homogeneous mixture, कोई भी होमोजेनियस का कोई भी आप एक एग्जांपल दो। उसके बाद थर्ड वाला है which of following techniques is used for purification of solid और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। तो यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन, उसके बाद डिस्टिलेशन, ठीक है। फोर्थ वाला है, फोर्थ वाला, अ, जो क्वेश्चन है वो है what is the molarity of 4 grams of N A O H dissolve in 250 M L of solution. तो यहाँ पर देखो ये फोर्थ वाला क्वेश्चन एंड यहीं पर आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के चार क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। चलिए क्वेश्चन 4 को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 4 आपको 8 मार्क्स के लिए है एंड इसे या इसमें से कोई भी आपको चार ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है, यानी कि एक क्वेश्चन, ईच क्वेश्चन आपको 2 मार्क्स के, मार्क्स के लिए है। हर एक क्वेश्चन आपको 2 मार्क्स के लिए रहेगा। हर एक मतलब इसमें से कोई भी चार करो, आपको जो पसंद आते हैं वो, तो कोई भी चार को आपको सॉल्व करना है। चलिए फर्स्ट वाला क्वेश्चन, अ, मैं रीड करता हूँ जो कि है using concept of the quantum numbers calculate the maximum numbers of electrons present in the M shell, give their distribution in shells, subshells and orbitals. उसके बाद सेकंड में है convert the following degree Celsius temperature to degree Fahrenheit. तो यहाँ पर ए में है 40 डिग्री सेल्सियस एंड बी में है आपको 30 डिग्री सेल्सियस। तो इनको क्या करना है आपको, अ, डिग्री को कन्वर्ट करना है, अ, Celsius temperature to degree Fahrenheit में, तो आपको पता ही है। थर्ड में आपको स्टार्ट, थर्ड में आपको what is the principle of solvent extraction, ठीक है, इसका प्रिंसिपल क्या है सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन का, वो बता, वो बताओ आपको। उसके बाद फोर्थ में what do you mean by S I units, मतलब एस आई यूनिट्स का मीनिंग क्या है वो लिखो, इसकी डेफिनेशन लिखो तो भी चलेगा, बहुत आसान है। अब देखो आपने फिजिक्स में भी इसको पढ़ा एंड केमिस्ट्री में भी इसको पढ़ा, डबल रिवीजन है तो आपको लिखना होगा। उसके बाद what is the S I unit of mass, S I unit mass का एस आई यूनिट पूछा गया यार, बहुत ही ईजी यार, यार बहुत ही ईजी, कमेंट में बताओ यार प्लीज़, इसका आंसर सबको आना चाहिए। आप नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हो तो आपको मास का एस आई यूनिट क्या है ये सबको पता है, सबको, मेरे वीडियो को देखने वाले तो गारंटेड सभी स्टूडेंट्स को पता है, तो कमेंट में बताओ यार। उसके बाद फिफ्थ वाला what is the wavelength of the photon emit emitted during the transition, transition from the orbit of n is equal to pi to that n is equal to 2 in a hydrogen atom. उसके बाद सिक्स्थ वाला क्वेश्चन है in 2 moles of acetaldehyde, यहाँ पर है C H three C H O, calculate the following, इसको कैलकुलेट करना है। यहाँ पर चार ऑप्शन है, इन सभी चारों को, इन चारों को आपको कैलकुलेट करना है। उसके बाद सेवंथ वाला है how many litre of oxygen at S T P are required to burn completely 2.2 gram of propane C three H eight, ठीक है। उसके बाद 8 वाला क्वेश्चन है calculate the number of atom each of the following, given atomic mass दिया गया है, तो आप इस, इन दोनों में से किसी को भी एक को कैलकुलेट करो, ठीक है। क्वेश्चन 4 है जो कि आपका 4 मार्क के लिए, मतलब सॉरी सॉरी 12 मार्क्स के लिए, एंड इसमें से किसी भी चार को सॉल्व करो, यानी कि एक क्वेश्चन आपको 3 मार्क के लिए रहेगा इसका, मतलब इसका आंसर भी आपको बड़े बड़े लिखने होंगे। मॉडल आंसर की जब मैं लाऊंगा उसमें आपको उसको पहले तो मैं बता रहा हूँ आपको इस Question Paper को आप किसी एक नोटबुक में, आपके नोटबुक में रफ हो अच्छी हो लिख के लो, ठीक है, लिख लो इसको, नोट डाउन कर लो। जब मैं आंसर की लेके आऊँगा तो आंसर्स भी आप उसी के सामने लिख लेना, मतलब क्या होगा आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हमारे वीडियो के थ्रू होगी। क्वेश्चन 4 को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 4 है answer the following question any 4। यहाँ पर फर्स्ट वाला क्वेश्चन है state, state and explain the result of Bohr's theory for hydrogen atom. उसके बाद है सेकंड वाला what is the law of define, definite proportions explain, मतलब डिफाइनाइट प्रोपोर्शंस के कौन कौन से लॉ है उसे, अ, मतलब, अ, क्या है एंड उन्हें एक्सप्लेन भी करना है। थर्ड में है state and describe the principle involved in the process to separate acetone and water from their mixture. Fourth वाला है what weight of calcium oxide will be form on heating 19.3 gram of calcium carbonate at, तो यहाँ पर है एट, ये, ये जो फॉर्मूला है at W T C A is equal to forty, C is equal to twelve, zero is equal to sixteen. उसके बाद फिफ्थ वाला क्वेश्चन है visible light has wavelength ranging from four hundred nanometre violet to seven hundred nanometre red, express this wavelength in terms of frequency H Z, one nanometre is equal to ten raise to nine M. तो देखो ये जो क्वेश्चन है ना, मतलब ये ऐसे क्वेश्चंस कई बार आपको ना एम सी क्यू टाइप में पूछे जाते हैं एंड ये कहाँ पर नीट में पूछे जाते हैं, नीट में आपको देखने को मिलता है। तो ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन रहता है एंड हमें कॉमन क्वेश्चंस के आंसर नहीं आता। तो मैं बता दूँ आपको ये Question Paper जो भी है आप लिखते चलो, भले unit test की हो आप, जब आपको जब नीट में पूछी जाएगा ना ये क्वेश्चन, ये देखो ये जो one nanometre is equal to ten raise to nine ये जो है ना, तो ये आपको मतलब एक तरीके से आई एम पी क्वेश्चंस रहते हैं एंड ये आपको पूछे जाते हैं एंड आपको कंफ्यूज करते रहते हैं, डाइवर्ट करते रहते हैं। सिक्स वाला क्वेश्चन रीड करता हूँ जो कि calculate the number of moles and molecules of ammonia of ammonia N H three gas in volume sixty seven point two D M cube of it measured at S T P. अब क्वेश्चन फिफ्थ को स्टार्ट करता हूँ। क्वेश्चन फिफ्थ आपका लास्ट क्वेश्चन है एंड ये क्वेश्चन किसी भी एक को सॉल्व करो आपको चार मार्क देने वाला है, यानी कि कितना बड़ा आंसर आने वाला है आप इमेजिन कर लो कि कितना बड़ा आपको इसका आंसर लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक क्वेश्चन मतलब आपको जो भी एक क्वेश्चन है वो चार मार्क को मिल रहा है यहाँ पर, यानी कि आपको पूरेपूर इसका उत्तर जो भी है, आंसर जो भी है वो आपको भर भर के लिखना पड़ेगा, पेज भर के लिखना पड़ेगा, जितना लिखो उतना कम है, तब आपको वहाँ पर जाके चार मार्क, चार मार्क लेने मतलब ऐसा आप मराठी के जैसे सारांश लेखन मत करो, हाँ, या तो स्टोरी राइटिंग नहीं करना आपको, ठीक है, आपको थोड़ा सोच समझ के आंसर लिखना है। चलिए क्वेश्चन को रीड करता हूँ। First question, what is the crystallization, describe the four step in of its purification. मतलब क्राइटलाइजेशन जो भी है उसके फोर टाइप्स प्योरिफिकेशन के आपको डिस्क्राइब करने हैं। उसके बाद आपको distinguish between accuracy and precision, यहाँ पर डिस्टिंग्विश करना है आपको एक्यूरेसी एंड प्रिसिशन में, मतलब दो क्वेश्चन इसमें। एंड सेकंड वाला है calculate the molarity of N A O H in the solution prepared by dissolving its four gram in through enough water to from 250 M L of the solution. देखो दोस्तों यहाँ पर ये दो क्वेश्चन है, पहले वाले को सॉल्व करते हो तो उसका बहुत बड़ा आंसर आएगा तो चार मार्क मिलेंगे, एंड ये यहाँ पर जो डिस्टिंग्विश बिटवीन दिया गया है इसके लिए दो मार्क और नीचे के क्वेश्चन के लिए दो मार्क, ऐसे चार मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, यहीं पर ये Question Paper खत्म होती है। आप सभी को एग्जाम के लिए, unit test की एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। आज की इस वीडियो में हमने chemistry class 11th unit test number 1 की Question Paper समाप्त कर ली है, पूरी तरीके से इसको हमने एनालिसिस किया है। नेक्स्ट वाले में वीडियो में मैं लेके आऊँगा इसकी जो कोई भी मॉडल आंसर की रहेगी। शायद से अगर आप वीडियो को थोड़ा डिले कर रहे हो ट्वेंटी फोर आवर्स, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी फोर आवर्स, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, आठ दिन, हफ्ता भर, तो गारंटी के साथ बोल रहा हूँ आपको, मैं हामी देता हूँ एक तरीके से, डिस्क्रिप्शन को ओपन करो, इसकी मॉडल आंसर की आपको मिल जाएगी। अगर आप वीडियो को डिले देख रहे हो कितने दिन, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, ठीक है, मतलब आपको मैंने एक तरीके से मेरा वादा रहता है कि मैं उस वर्क तो मैं वीडियो लाऊँगा तो वीडियो लाता ही हूँ। अगर आप इस वीडियो को एक मंथ बाद देख रहे हैं, आपको नीचे टाइमिंग दिखाई दे रहा होगा, अगर आप एक मंथ बाद देख रहे हो तो जाओ एंड डिस्क्रिप्शन पे ओपन करो एंड आपको सभी मिल जाएगी, सभी सब्जेक्ट की मिल जाएगी विथ मॉडल के आंसर की के साथ। ये जो PDF है टोटल टू थाउजेंड रुपीज़ में मैंने सभी क्वेश्चन पेपर्स को परचेस करके यूट्यूब पे सिर्फ आपके लिए अपलोड किया है। सो प्लीज़ हमारा उतना सपोर्ट भी देना, उतना प्यार भी देना। इस वीडियो को एक छोटा सा छोटा सा एक लाइक मांग रहे हैं, बस एक छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर देना। बिल्कुल फ्री में है, सब कुछ फ्री में है। साथ ही साथ अगर हो सके तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, वहाँ पर उसको ज्वाइन कर लेना। छोटी मोटी अपडेट्स हम वहाँ पर आपकी सेंड करते रहते हैं। मेरे टेलीग्राम की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी, व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया, इंस्टाग्राम का हैंडल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दी। So please support us, keep supporting, keep watching. Thank you so much. मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care. Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Master Vaibhav Hire में। जैसे कि दोस्तों पिछली वाली वीडियो में हमने देखी थी Class 11th साइंस की यूनिट टेस्ट फर्स्ट की सब्जेक्ट केमिस्ट्री की क्वेश्चन पेपर। तो दोस्तों जैसे कि उस वीडियो में मैंने बोला था, अगर आप उस वीडियो को 24 आवर्स डिले देख चुके हो तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, उस वीडियो में मैंने प्रॉमिस किया था आपको कि मैं नेक्स्ट 24 आवर्स में इसकी मॉडल आंसर की आप सभी के सामने लेके आऊँगा। लेकिन दोस्तों हमारे पास जितना स्टेमिना था उस दिलो जान से हमने इस वीडियो को क्रिएट करने में लगा दे रहे हैं एंड वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो पूरी तरीके से वीडियो को लास्ट टाइम तक देखना, पूरे मॉडल आंसर जो भी उस क्वेश्चन पेपर को हमने देखा उसके हम देखने वाले एंड प्रॉपर आंसर्स आपको विद प्रॉपर नॉलेज किस तरीके से लिखने, कौन से कौन से आंसर्स आपको I am P है, तो सब चीज़ें आपको एक ही वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैंने बताया था आपको पिछली वाली वीडियो में कि ये क्वेश्चन पेपर सक्सेस की टेस्ट सीरीज की तरफ से है, तो ये आंसर की भी उन्हीं की है एंड उन्हीं की हमें प्रोवाइड किया। टू थाउजेंड रुपीज़ में आपको परचेस करना हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सभी पीडीएफ्स मिलेगी यूनिट टेस्ट की, सभी unit test first and second, यानी कि आपकी unit test first and second सभी पीडीएफ्स मिल जाएगी। वैसे आपको दोस्तों आपकी जो भी annual exam and first term second term exam बोलते हो ना जिसको आप, उसकी भी क्वेश्चन पेपर्स एंड आपका P C P C M हो, पी सी एम बी हो, सभी चैप्टर्स की आपको वहाँ पर टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। ओनली टू थाउजेंड रुपीज़ में, टू थाउजेंड रुपीज़ कुछ भी नहीं है, आप जाके परचेस करवा सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर, आपको कांटेक्ट करना हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर भी मैं डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा। लेकिन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल को यार प्लीज़ सब्सक्राइब करो, क्योंकि अगर नहीं परचेस कर रहे हो तो यहाँ पर तो आपको फ्री में मिल रहा है ना, जो चीज़ मैं चला चैनल आपको फ्री में दे रहा है तो आपको सब्सक्राइब करने की क्या मतलब सब्सक्राइब करने के लिए क्या जाता है यार, बिल्कुल फ्री में, बिल्कुल कुछ भी नहीं। सब्सक्राइब करने के लिए आपको एक रुपया नहीं लगेगा, ना तो वीडियो को लाइक करने में पैसे लगेंगे, ना मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने में पैसे लगेंगे। बहुत कुछ हो गया, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो की तरफ आते हैं, वरना बोलोगे बकबक किए जा रहा है, वीडियो पे अभी आ ही ना रहा, आ ही नहीं रहा। फिर एक बार रीड करते हैं standard eleven science unit test one model answer subject chemistry chapter one two four. अगर आपने इस केमिस्ट्री की जो क्वेश्चन पेपर थी एनालिसिस मेरे वाली में वो वाली मेरी वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाओ उसको देखो, पूरी तरीके से देखो एंड इंजॉय करो। उस वीडियो को क्वेश्चन पेपर को जब समझ लोगे तो कई बार क्या होगा, आपको आंसर्स भी समझ में आएंगे। इनडायरेक्टली अगर आप आंसर की देख रहे हो तो आपको इसमें कुछ नहीं समझेगा, लेकिन जब आप उस क्वेश्चन पेपर को देख के उसके बाद आंसर की को देखने के लिए आओगे, गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, आपको आपको इसका हेल्प रहेगा एंड हेल्प रहेगा, ठीक है। 35 मार्क्स की Question Paper है, सब कुछ मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, उसे देखो। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, इस ये जो Question Paper के आंसर शीट है ना, मतलब ये जो मॉडल आंसर की है ना, ये 6 पेजेस की है। Question Paper सिर्फ 2 पेजेस की थी एंड ये आंसर की 6 पेजेस की है, 7 पेजेस की है, सॉरी, सॉरी सॉरी 60 पेजेस की है। लेकिन दोस्तों क्या रहेगा, अगर मैं हर एक को टोनिंग करूँ या तो हर एक को रीड करूँ, हर एक को आंसर को रीड करूँ, तो क्या रहेगा, हमारा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। इसलिए मैंने एक दिमाग लगाया है कि मैं आपको सिर्फ कुछ क्वेश्चन स्क्रीन के थ्रू दिखाऊंगा। जब मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तभी आप वीडियो को पॉज करो, स्पीड डाउन करो, स्क्रीनशॉट लो, कुछ भी करो, मुझे नहीं पता, लेकिन उसको नोट डाउन करते चलो या तो स्क्रीनशॉट लेके आप बाद में उसे लिखो। क्वेश्चन 1 में है select and write the most appropriate answer from the given alternative, जो कि हमारा क्वेश्चन था, तो उसके आंसर देखते हैं। फर्स्ट का आंसर है दोस्तों डी, मतलब डी नंबर वाला जो कोई भी ऑप्शन था उसके ऊपर क्लिक कर दो। अगर आपने उस Question Paper को नोट किया आपके नोटबुक में तो उसके डी के ऊपर क्लिक कर दो, डी के ऊपर आप डी को लिख लो। उसके बाद सेकंड वाला का आंसर है डी, उसके बाद थर्ड वाले का आंसर है सी, फोर्थ वाले का आंसर है बी, फिफ्थ वाले का आंसर है सी, सिक्स्थ वाले का आंसर है डी एंड सेवन्थ वाले का आंसर है डी। इस तरीके से हमने पूरा पहला वाला क्वेश्चन एमसीक्यू टाइप जो भी था, जो कि हमें चूज करना था सिर्फ, तो उनको देख ले। फिर एक बार बताता हूँ, फर्स्ट वाले का आंसर डी, सेकंड वाले का आंसर डी, थर्ड वाले का आंसर सी, फोर्थ वाले का आंसर बी, फिफ्थ वाले का आंसर सी, सिक्स वाले का आंसर डी एंड सेवन्थ वाले का आंसर डी। ठीक है, समझ में नहीं आया, स्पीड मैनेजमेंट कर सकते हो, क्योंकि मैं PDF नहीं प्रोवाइड कर सकता। मुझे दिल से बुरा लग रहा है क्योंकि मुझे अथॉरिटी नहीं है, मैं ही खुद परचेज करके लाया हूँ आप सभी के लिए। तो मैं मेरे टेलीग्राम पे मैं क्या करता हूँ, सब कुछ मेरे पास जो भी होता है मटेरियल, जो भी मैं यूट्यूब पे डालता हूँ, मैं मेरे टेलीग्राम पे फ्री ऑफ कॉस्ट स्टूडेंट्स को देने की कोशिश करता हूँ और स्टूडेंट्स भी मेरे लिए मेरा शुक्रगुजार करते हैं कि आप सर इतना कुछ फ्री में दे रहे हो। लेकिन दोस्तों इस बार मैं खुद नहीं प्रोवाइड कर सकता क्योंकि मुझे कोई अथॉरिटी नहीं है एंड ना मैं उनका कोई टीममेट हूँ कि मैं आपको शेयर कर सकूँ। चलिए अब कहने वाली बात आप सब समझते हो, तो अभी तो समझदार हो आप। उसके बाद जो कि था हमारा आंसर तो फॉलोइंग वेरी शॉर्ट क्वेश्चन, यानी कि वी एस ए क्वेश्चन था, तो उसको हमें अब देखना है, एनालिसिस करना है। तो देखिए दोस्तों आंसर दिया गया है, ये सिंबल फिर से आ गया क्या, तो देखो ये gives the probability of a finding an electron at the point around the nucleus. देखो I am P question रहता है, तो ये जो पहला क्वेश्चन हमने रेडी किया था ना वेरी शॉर्ट आंसर में वी एस ए में, तो उसको लिख चलो, लिखते चलो एंड इसको भी लिख लो। ये क्या रहता है, I am P रहता है, मतलब ये जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है ना, इसके कई बार एमसीक्यू बनते हैं एंड उसी के ऊपर आपको पूछा जाता। सेकंड में आंसर है आपको air is the homogeneous mixture of the gaseous substance like nitrogen, oxygen and smaller amount of other substances. Third वाले का आंसर है दोस्तों, थर्ड वाला आंसर वीएसए में जो कि है solid crude impure organic compound can be purified by crystallization. अब देखो यहाँ पर आंसर में mass of NaOH is equal to 4 gram. देखो इस तरीके से इसको सॉल्व करना था, स्क्रीनशॉट ले लो। मैंने बोला था ना आपको कई बार क्या होगा, प्रोनाउंसिएशन नहीं करेंगे, डायरेक्टली आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, लेकिन समझ भी लो आप इसको कैसे सॉल्व करवा लिया। मैं तो यहाँ पर टीचर नहीं हूँ, मतलब टीचर मतलब एज अ टीचर आपको पढ़ा नहीं रहा ना, जब पढ़ मतलब पढ़ाऊंगा तब आपको पता चल जाएगा, लेकिन अभी मैंने पढ़ाया नहीं है तो मैं कैसे बताऊँ आपको। तो वॉल्यूम ऑफ NaOH इस तरीके से अब तो यहाँ पर सॉल्व करके दिया गया है, इसका स्क्रीनशॉट लो, नोट करो, इस वीडियो को पोस्ट करो कहीं ना कहीं एंड लिख लो। क्वेश्चन 3 में है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, यहाँ पर आपको आंसर करना था क्वेश्चंस का, एनी फोर किसी भी चार क्वेश्चंस का आंसर करो। तो पहले का आंसर यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर आंसर नोट किया है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है। होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आगे बढ़ते हैं।
आगे आंसर सेकंड वाले का आंसर यहाँ पर दिया गया है हमें। सेकंड वाले का आंसर का भी, सेकंड वाले का आंसर थोड़ा बड़ा है, इसमें अभी फर्स्ट पार्ट में स्क्रीनशॉट ले लो, अ, मैं इसको साइड में कर देता हूँ, ठीक है। इसको फर्स्ट पार्ट में होगा, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे अब सेकंड पार्ट में क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ पर ले लो, मतलब स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। थर्ड वाले क्वेश्चन को तरफ बढ़ते हैं। तो थर्ड वाला क्वेश्चन हमें है, it is the based on a principle that a solid can distribute itself in a in a certain ratio between two इमी immiscible or the partially miscible solvents such as a benzene, water or chloroform from the aqu-, aqueous phase and solute gets extracted in the organic phase. Extraction of compound takes place based on the difference in the solubil-, solubility of a compound in two liquids. उसके बाद फोर्थ वाला क्वेश्चन है, फोर्थ वाले क्वेश्चन का आंसर है S I unit are the certain set of units that is given by international set of units. देखो ये क्वेश्चन है ना, आई एम पी है, एस आई यूनिट्स का अभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपको, क्योंकि फिजिक्स का भी एक पार्ट बन के आया एंड आपको केमिस्ट्री भी आया। आपका सौभाग्य है कि आपको दो सब्जेक्ट का मिलकर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे केमिस्ट्री में फिजिक्स में। तो याद इसको याद करने में आपको कोई नहीं जा रहा, तो इस क्वेश्चन को एक तरीके से डिफाइन कर लो, कहीं ना कहीं माइंड में सेट करवा लो, लिख लो, नोट कर लो एंड इसका आंसर आपको याद में रखना है सिर्फ, ठीक है। उसके बाद क्या बोला मैंने, फिर एक बार रीड करता हूँ इसको आंसर, क्योंकि आई एम पी ना, S I unit are the certain set of units that is given by international set of units, a modern form of metric system. This units are used worldwide to measure physical quantities such as mass, temperature, etc. Like mass is measured in kg, temperature in Kelvin, current in amperes, etc. ठीक है, ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड ये आंसर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन के आया है, तो आंसर को भी लिख लेना। फिफ्थ वाला आंसर, फिफ्थ वाला आपको आंसर देख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। फिफ्थ वाले का answer, the wave number of trans transition is given by a Rydberg expression, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। आगे बढ़ते आगे वाला क्वेश्चन है आपको थर्ड सिक्स्थ वाला, जो कि आज आगे वाले सिक्स्थ वाले का आंसर देखते हैं, वी नो इस तरीके से लिखना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। सेवन्थ वाले की तरफ बढ़ते स्क्रीनशॉट के लिए तीन सेकंड देता हूँ, ठीक है। फर्स्ट एक दो तीन हो गए खत्म, चलो स्क्रीनशॉट ले लो। सेवन्थ वाला है आपको जो कि the balance chemical equation for the combustion of propane is three. देखो केमिस्ट्री के ये जो चीज़ें होती है ना, इनको समझते चलो दोस्तों। अगर आप केमिस्ट्री कर रहे हो और आपकी कुछ इस तरीके से, जिसके अभी मैं रीड नहीं कर रहा, स्किप कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे इन चीज़ों में प्रॉपर इतना नॉलेज नहीं है। वैसे अगर आपका भी है, आप भी इन सब चीज़ों को स्किप करने में लगे रहते हो तो आपका कुछ नहीं हो सकता। केमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो ये सब तो आना ही चाहिए। ये तो मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, मेरे तो दिमाग के ऊपर से जा रहा है, लेकिन आपको समझ में आ रहा हो तो बहुत अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इसका भी आंसर है, इसका भी आंसर आप स्क्रीनशॉट ले लो। एट वाले का आंसर थोड़ा सा मैं आउट जूम आउट करके इसको आंसर, ठीक है, ले लो आंसर, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते क्वेश्चन फोर में, जहाँ पर आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस था। एंड क्वेश्चन फोर में आपको कितने ट्वेल्व मार्क्स थे, एक क्वेश्चन आपको तीन मार्क के लिए था, तो किस तरीके से लिखना है आप लिख लो। मतलब अभी पहले वाले का आंसर मैं आपको बता दूं, इसमें है रिजल्ट फॉर बोर्स थ्योरी। तो बोर्स थ्योरी का result, Bohr's theory is used to derive the in energies Of orbit, that is the stationary states in a hydrogen atom. The result of Bohr's theory of our hydrogen atom are summarized are summarized here. तो फर्स्ट ए में है जो कि है the stationary states और electron are numbered N one two three dot dot dot, मतलब चलती रहेगी। This integers are known as a principal quantum number, ठीक है। क्वांटम देखो ये, ये जो क्वेश्चंस रहेंगे आपको ये आई एम पी के थ्रू है, ठीक है। मैं जो बता रहा हूँ अब मजाक में मतलब, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ, ठीक है। बी में the radii of the stationary states are R N is equal to N square A O, where A O is equal to fifty two point nine P M, मतलब पी एम का मतलब है पिकोमीटर, आपको पता ही है। Thus the radius of the first stationary state called the Bohr's radius is 52.9 P M, ठीक है। आगे का आप रीड कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। अब सेकंड वाले की तरफ बढ़ते हैं, जहाँ पर है French chemist Joseph Proust perform experiments on two samples of cupric carbonate. तो यहाँ पर देखो इसका भी आंसर लिख लो। आंसर के लिए सिर्फ स्क्रीनशॉट लिखना है आपको, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो इसका रेडी कर लेता हूँ मैं। One of the sample was natural in origin and the other sample was a synthetical one. तो यहाँ पर थर्ड वाला ही found that the composition of the elements present in both the samples were the same. यहाँ पर फोर्थ में कर्पिक कार्बोनेट, जहाँ पर आपको परसेंट ऑफ कॉपर, उसके बाद परसेंट ऑफ ऑक्सीजन, उसके बाद परसेंट ऑफ कार्बन, इस तरीके से। ये वाले में कॉपर है, उसके बाद ऑक्सीजन है एंड कार्बन है। तो नेचुरल, नेचुरल सैंपल में आपको 51.35, ऑक्सीजन इसमें 9.74, कार्बन है आपको 38.91, ठीक है। उसके बाद सिंथेटिकल, सिंथेटिकल सैंपल जिसमें आपको कॉपर है आपको 51.35, ऑक्सीजन है आपको 9.74 एंड कार्बन है आपको 38.91। उसके बाद फिफ्थ वाला क्वेश्चन है, this led Joseph to state that, sorry fifth में, फिफ्थ मतलब इसको कैसे टिप्स देकर, जैसे कि आप इतिहास, इतिहास में लिखते थे ना पहले जियोग्राफी या तो भूगोल, भूगोल इतिहास, इसमें वैसे ही लिखना है आपको, पॉइंट टू पॉइंट आंसर लिखना है। तो इसे पॉइंट टू पॉइंट आपको एक, अ, मतलब आंसर्स दिए गए वैसे आपको लिखना है, तभी आपको जाके 4 मार्क्स मिलेंगे, 3 मार्क्स तो जो टीचर ही चेक करने वाला वो देगा, ठीक है। थर्ड वाले का आंसर देख लो। यहाँ पर क्या होगा, अभी वीडियो 10 मिनट की हो चुकी है, कुछ स्टूडेंट को बोर हो रहा होगा तो आप स्किप करते चलो उसको 10-10 सेकंड। मैं तो पहले बार, पहला कोई ऐसा यूट्यूब वाला रहेगा जो आपको बोलेगा कि चलो मेरे वीडियो को स्किप कर लो, मतलब ये चांस दे रहा हूँ आपको एज अ टीचर नहीं, क्योंकि मुझे पता है आपको बोर हो रहा होगा कहीं ना कहीं। लेकिन कई, कई स्टूडेंट्स क्या होता है, सर आप आंसर बता रहे हो या बोर कर रहे हो। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स का होता है सर आप पूरे आंसर बताओ, कुछ स्टूडेंट्स का होता है सर आप फास्ट फॉरवर्ड करके आंसर बताओ, लेकिन मेरे को दोनों का भी मन लेके चलना पड़ता है। तो जिनको भी आंसर देखने हो तो बने रहो वीडियो पे, एंड जिनको भी फास्ट फॉरवर्ड करके देखना हो तो आप स्किप करवा सकते हो 10-10 सेकंड, कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। बस इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब होना चाहिए, ठीक है। थर्ड वाला है liquids which is boiled without the decomposing at the atmospheric pressure can be separated using a process called as a simple distillation. देखो ये answer, this is the most important answer, फिर से एक बार रीड करता हूँ। Liquids which boil without a decomposition at atmospheric pressure can be separated using a process called as simple distillation. अगर आपको ऐसा मतलब डिफाइन सिंपल डिस्टिलेशन पूछा जाए तो भी आंसर लिखने आना चाहिए। सेकंड में in this process the liquid is the first converted into its vapour by boiling and then converted back to back to liquid by cooling. Third में है Acetone and water are two liquids having a wide range of difference in their boiling points. Hence, the mixture can be separated using simple distillation. Fourth में है acetone boils at 56 degree Celsius while water boils 100 degree Celsius. Fifth वाला, फिफ्थ वाला पॉइंट है when the mixture is heated and temperature reaches 56 degree Celsius, acetone would distill off and when the temperature reaches 100 degree Celsius, water will distill off. उसके बाद सिक्स्थ वाला पॉइंट है highly pure compounds are are collected at the end. Simple distillation दिया गया है, देखो इसकी डायग्राम किस तरीके से है। अगर इसको लिखना हो तो लिखो, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ब्लर ही आएगा मेरे हिसाब से, तो लिखो, इतना ऐसा ही स्क्रीनशॉट प्रोवाइड कर सकते हो, लिखो, अ, मतलब स्क्रीनशॉट लो, कई बार डायग्राम निकालनी हो डायग्राम निकालो, कोई प्रॉब्लम नहीं, this is part of your study so you can provide, uh, proceed that. तो ये फोर्थ वाला क्वेश्चन है, देखो इसका आंसर है, लिख लो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो, इसको रट लो, ठीक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ वाला आंसर इसको भी स्क्रीनशॉट ले लो, सिक्स्थ वाला आंसर इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। टाइम नहीं मिल रहा है तो यार वीडियो को थोड़ा सा ना मतलब स्पीड मैनेजमेंट करो, स्पीड कम कर लो आप। उसके बाद फिफ्थ वाला क्वेश्चन जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है, एंड ये क्वेश्चन आपको 4 मार्क के लिए, ठीक है। अगर मैं एक क्वेश्चन आपको 4 मार्क का बताऊंगा एंड दूसरा वाला क्वेश्चन मैं आपको नहीं बताऊंगा, एक ही क्वेश्चन बताऊंगा एंड दूसरा आपको सिर्फ रट्टा मार लेना है, मेरे वीडियो से स्क्रीनशॉट निकाल लेना है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन था हमारा, तो पहले का आंसर देखते हैं हम, crystallization, crystallization sorry and step steps involved. When a crude solid is made of mainly one substance has the impurity, impurities, it is the purified by the process called as crystallization, sorry crystallization. क्या बोल रहा हूँ मैं, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा, ठीक है। फर्स्ट में preparation of saturated solution. Saturated solution is one of one one in which no more of substances can be dissolved. A saturated solution of the crude solid is prepared by boiling it with a suitable solvent with sufficient amount. On doing so, the main solute is saturated but not the whole solution with respect to the insoluble impurities. तो इसमें सेकंड में hot filterize, filtration, जहाँ पर है the above solution is quickly filtered when hot in undissolved impurities get the removed in this process as a resi-, residue. Third में आपको cooling of the filtrate, जहाँ पर the hot filtrate is allowed to cool, solubil-, solubility of the of a substance decreases with a decreases in a temperature. As a result, the filter filtrate become a super saturated with respect to the main dissolved solute. The excess quantity the excess quantity of the dissolved solute comes out in the form of a crystals. Crystals. One on the other hand, the impurities does not supersaturate the solution because they are present in a smaller quantity. Smaller quantity they continues to stay in the solution even when, even when fully cooled. Finally, a highly pure, pure needle sharp crystal are obtained. Filtration दिया गया है, the, the crystal of the pure substances are separated by a filtration. The filter obtained is called as a mother liquor. So the Crystal so form are free from the soluble be as will insoluble impurities. इस तरीके से इसका आंसर इतना बड़ा आंसर यार, तभी तो चार मार्क मिलना है एक क्वेश्चन के लिए, चार मार्क है आपको, ठीक है। कोई भी एक सॉल्व करो एंड ये इसकी डायग्राम है। सेकंड वाला आपको इस तरीके से दिया गया, स्क्रीनशॉट ले लो। मेरे को इतना टाइम नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपको, मैंने बहुत आपके लिए दिया है, लेकिन आप लोगों ना आपको सिर्फ वीडियो देख के चले जाना है, ना वीडियो को लाइक करना है, ना चैनल को सब्सक्राइब करना है, इसलिए मेरे को कभी कभी लगता है जान दो। तो यहाँ पर क्या है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये सेकंड वाले का मैंने बोला एक को रीड करूँगा, सेकंड वाले में दो पार्ट थे, पहले का स्क्रीनशॉट ले लो एंड दिस इज सेकंड वाला, सेकंड वाला का भी स्क्रीनशॉट ले लो, लोखंड वाला सुना है भाई ये सेकंड वाला क्या है, तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। एंड दोस्तों इसी तरीके से मैंने आपसे वादा किया था, पहली वीडियो में मैंने देखी केमिस्ट्री की Question Paper, उसको एनालिसिस करा एंड उस वीडियो में मैंने बोला मैं नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में आपको इसके आंसर की लेके आऊँगा एंड मैंने मेरा प्रॉमिस पूरा किया, मैंने आंसर की भी आप सभी के लिए लेके आई। अब इस वीडियो को कितना प्यार देना, कितना सपोर्ट करना, ये सब आपकी मर्जी यार। प्लीज़ वीडियो को लाइक करा करो, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट किया करो एंड uh, आपको कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट करके पूछना। मेरी, मैंने सभी वीडियोस के आपको जो भी आपकी केमिस्ट्री, पीसीएमबी सभी सब्जेक्ट की unit test Question Paper, साथ साथ मैं एनुअल एग्जाम की भी लेके आऊँगा जब आएगी वो first semester second semester question paper भी मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ एंड सेकंड unit test की भी क्वेश्चन पेपर्स लेने आने लेके आने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर दो। साथ साथ दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपकी छोटी मोटी अपडेट्स मैं आपको शेयर करते रहता हूँ। हमने Class 11th का Practical Notebook Biology का आपके लिए प्रोवाइड किया है, तो जाओ उसे भी आप देख सकते हो, पूरी वीडियोज़ आपको वहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों all the best for your exam and अच्छे से अच्छे मार्क्स लाना। इस Question Paper का जितना आपको फायदा हो सकता है मेरी तरफ से मैंने उतनी करने की कोशिश की है। अब आपके हाथ में है सब कुछ, आपको कितने मार्क्स लाने, कितनी पढ़ाई करनी, सब कुछ आप पे डिपेंड है, ठीक है। जितने आप पढ़ाई करोगे उतने आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। एंड मेरी तो ईश्वर से यही दुआ रहेगी कि मेरे वीडियो को देखने वाले, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने वाले सभी सब्सक्राइबर्स का भला हो, सभी सब्सक्राइबर्स को अच्छे से अच्छे मार्क्स मिले एंड उनको मैं ऐसा ही सपोर्ट, ऐसा ही प्यार देता रहूँगा। All the best, all the best. मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।